Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है BPSC TRE 2.0 national current affairs के अंदर। मैं आपसे बिल्कुल वादा कर चुका था, आपसे बात कर चुका था कि मैं आपको नेशनल करंट अफेयर्स कराऊंगा। इसकी पहली क्लास मैंने आप लोगों को अवेलेबल कराई है जिसमें 200 क्वेश्चन मैंने आपको दिए थे और आज सेकंड क्लास लेकर आया हूं, फाइनल क्लास है ये आपके एग्जाम के लिए और इसमें भी मैं आपको 200 क्वेश्चंस कराने वाला हूं। लेकिन मैंने आप लोगों से कहा था इन 400 क्वेश्चन के अलावा अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो सिर्फ एक काम कर सकते हैं कि आप मेरी प्लेलिस्ट है जो उसमें जाएं, 10 मिनट सीरीज को देखें और वहां पर आपको हर एक टॉपिक पर बेस्ड 10 मिनट की एक क्लास मिलेगी और उस क्लास को देखकर आप करंट अफेयर्स के लगभग सभी टॉपिक्स को कवर अप कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। होपफुली आपको मेरी आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही होगी। शुरुआत करें, बात कर लेते हैं जल्दी से। आप लोग मुझे आंसर करेंगे हर एक क्वेश्चन के बारे में जो आपको पता है और जो नहीं पता उसे सीखने की कोशिश करेंगे। चलिए पहला सवाल, हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कमल के आकार वाले एक शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? देखो याद रखेंगे इसका आकार थोड़ा सा यूनिक है इसलिए बहुत फेमस भी है, लेकिन इसका नाम जो रखा गया है वो बी एस येदियुरप्पा के नाम पर, जो कि इस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। और याद रखिएगा ये कर्नाटक की बात हो रही है सर, तो कर्नाटक में जो शिवमोगा हवाई अड्डा है इसका नाम बी एस येदियुरप्पा एयरपोर्ट है, बी एस येदियुरप्पा के नाम पर रखा गया है। फिजी और पापुआ न्यू गिनी द्वारा किसे सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? ये दोनों देश हैं आप जानते हैं, और इन दोनों देशों के सर्वोच्च नागरिक सम्मान और इसके अलावा ग्रीस का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है वो भी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया, जबकि सूरीनेम देश का जो नागरिक सम्मान है वो द्रौपदी मुर्मू जी को दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर संयुक्त राष्ट्र की एसडीजी यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य की प्रक्रिया को मापने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये, याद रखेंगे मध्य प्रदेश का भोपाल शहर होगा। किस देश में 5000 साल पुराना एक पेड़ है जिसको ग्रेट ग्रैंडफादर कहा है? इसको याद रखिएगा और इसके आधिकारिक तौर पर दुनिया के सबसे पुराने पेड़ के रूप में मान्यता दी गई जो कि चिली देश में आता है। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के नए प्रधान निदेशक जो बने हैं वो कौन होंगे? देखो यहां पर सवाल जो है वो एक्चुअली बदल जाएगा आंसर, क्योंकि कई बार आप देखते हैं क्वेश्चंस जो होते हैं सर यहां दो आंसर हो सकते हैं, एक राजेश मल्होत्रा थे पहले, लेकिन अभी सितंबर मंथ में चेंज हो गए और इसीलिए अब यहां पर राजेश मल्होत्रा की जगह हम लिख सकते हैं सर राजेश मल्होत्रा की जगह मनीष देसाई जो होंगे, अब उनको पीआईबी का नया महानिदेशक बना दिया गया, मनीष देसाई।
मास्टर कार्ड इंडिया के नए अध्यक्ष के तौर पर कौन चुना गया है? मास्टर कार्ड जो कि एक पेमेंट गेटवे कंपनी है, वीजा और मैस्ट्रो की तरह, इसके जो नए अध्यक्ष बनाए गए दैट्स रजनीश कुमार होंगे, याद रखेंगे। असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? जो असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, देखिए इससे पहले ये रतन टाटा जी को दिया गया था और अब की बार एक डॉक्टर तपन सैका के नाम से है जिनको दिया गया है असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। विदेश मंत्रालय ने ऑस्ट्रेलिया में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे चुना है? ये उच्चायुक्त पहले श्रीलंका देश में बने हुए थे और इनको श्रीलंका से शिफ्ट कर दिया गया ऑस्ट्रेलिया के अंदर भारत के राजदूत के रूप में, और इनका नाम है गोपाल बागले। आदि शंकराचार्य जी की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है और ये जो 108 फीट ऊंची प्रतिमा है इसको ओमकेश्वर में किया गया है, ओमकेश्वर जो कि मध्य प्रदेश में आता है। निम्नलिखित में कौन सी कंपनी भारत की सबसे अधिक मुनाफे वाली कंपनी है? सबसे ज्यादा मुनाफे वाली सरकारी कंपनी की बात करें तो वो ओएनजीसी है, लेकिन ओवरऑल सारी कंपनियों की बात करें तो रिलायंस कंपनी जो कि भारत की सबसे बड़ी मार्केट वैल्यूएबल कंपनी भी है, वही प्रॉफिटेबल भी है। ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2023 में एक सौ चौवन देशों में भारत को कौन सी रैंक हासिल हुई है या शीर्ष रैंक किसको हासिल हुई, ये दोनों बातों में भारत का ही याद रखिएगा। इस पूरी रिपोर्ट में भारत पहले स्थान पर आता है। महाराष्ट्र के किस शहर का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी नगर किया गया है? और साथ ही याद रखेंगे इसमें एक और शहर है सर उस्मानाबाद, जिसका नाम बदलकर धाराशिव किया गया है। और यहीं पर एक चर्च गेट रेलवे स्टेशन था जिसका नाम बदलकर सीडी देशमुख रेलवे स्टेशन कर दिया गया। ये महाराष्ट्र में बदला और यहीं पर अहिल्यानगर रख दिया गया नाम, अहमदनगर का जो बदलकर वो भी यहीं पर हुआ था और औरंगाबाद का नाम बदलकर चेंज किया गया। निम्नलिखित में से किस राज्य में बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है? यहां पर विश्व कप, हॉकी विश्व कप के मैचेस भी खेले गए, जो कि उड़ीसा के राउरकेला में बना है बिरसा मुंडा जी के नाम पर। और इन्हीं के नाम पर आप जानते हैं 15 नवंबर को जनजातीय गौरव सम्मान दिवस मनाया जाता है। किस लेखक को जर्मन पीस प्राइज, जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो जर्मनी का जो शांति पुरस्कार है ये सलमान रुश्दी जो एक लेखक है उनको दिया गया। इस साल भी उनकी किताब आई है जो इंपॉर्टेंट है, विक्ट्री सिटी के नाम से। दिल्ली के सफदरजंग हवाई अड्डे पर जो उड़ान भवन बनाया गया है उसका उद्घाटन किसने किया, या उड़ान भवन कहां बनाया गया इसे भी पूछा जा सकता है दिल्ली में। और इसको ज्योति राजेश सिंधिया जो कि हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर है उनके द्वारा लॉन्च किया गया। हाल ही में यूनेस्को में विश्व धरोहर सूची में किसे शामिल किया गया है? तो याद रखेंगे दो शामिल किए गए सर, एक कर्नाटका से और एक वेस्ट बंगाल से आते हैं। कर्नाटक का होयसाल टेम्पल और शांति निकेतन वेस्ट बंगाल का, यानी कुल 42 हो चुके हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट भारत के अंदर।
भारत का पहला आईआईटी मद्रास जो है उसका परिसर बनाया जाएगा और यहां पर एक प्रीति के नाम से प्रोफेसर प्रीति है जो उसको इसका अध्यक्ष बनाया जा रहा है। ये नाम भी याद रखने की जरूरत है आपको। और ये तंजानिया के जंजीबार में होगा आईआईटी मद्रास का एक कैंपस। इसी तरह आईआईटी दिल्ली जो है उसका एक कैंपस यूएई के अंदर होगा। सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? याद रखेंगे, सशस्त्र सीमा बल जो है हमारा उसके महानिदेशक के रूप में रश्मि शुक्ला को चुना गया है। किस राज्य में सुलभ ग्रामीण परिवहन सुविधा को बेहतर करने के लिए दूर दराज के इलाकों में गाड़ी की जो सुविधा है उसको देने के लिए मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना की शुरुआत की गई है? याद रखेंगे, ये झारखंड में हेमंत सोरेन ने लॉन्च किया है। भारत के सबसे गंदे रेलवे स्टेशनों की सूची की बात करें तो इसमें पेरुंगलाथूर रेलवे स्टेशन जो आता है वो तमिलनाडु स्टेट का है, जो नंबर वन पर आता है, सबसे गंदा रेलवे स्टेशन होगा। महिला आरक्षण विधेयक के तहत संसद में महिलाओं को सीटों का आरक्षण दिया जा रहा है। इसको नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत 106वां संविधान संशोधन याद रखिएगा इसे, और इसको हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने पास किया। नई संसद बनने के बाद ये पहला विधेयक पास हुआ है और इसके तहत 2026 के बाद जब परिसीमन होगा तो 33 परसेंट सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी। किस राज्य सरकार ने एक महीने में 200 यूनिट मुफ्त बिजली प्रदान करने के लिए गृह ज्योति योजना के नाम से शुरुआत की है? याद रखना, तो जिसके तहत 200 यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगी वो कर्नाटक की गृह ज्योति स्कीम होगी। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? न्यू चेयरमैन बनाया गया नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का, याद रखेंगे, जो कि पर्यावरण संबंधी मामलों को देखता है। जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव जो है वो होंगे। इससे पहले याद रखिएगा सर यहां पर दूसरे बनाए गए थे शिव कुमार सिंह, जो चेंज किए गए। कौन सा राज्य देश का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य बन चुका है, जहां के कंप्लीट सभी डिस्ट्रिक्ट्स में डिजिटल बैंकिंग शुरू हो चुकी है? वो केरला स्टेट होगा। त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया था किसने? तो त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री मणिक साहा बनाए गए थे। पीएम मोदी ने किस राज्य के हुबली के में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है, जिसकी लंबाई लगभग डेढ़ किलोमीटर के आसपास होगी और यह कर्नाटक के हुबली में होगा। प्रिज्कर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में किसे चुना गया है? जो आर्किटेक्चर के एक फील्ड में सबसे बड़ा अवार्ड है प्रिज्कर के नाम से, यह डेविड चिपरफील्ड को मिला है, जो ब्रिटेन के हैं, याद रखिएगा। हाल ही में एचडीएफसी बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया और सबसे ज्यादा हाईएस्ट पेड पर्सन भी है, सैलरी भी पाते हैं ये बैंकिंग फील्ड में, इनका नाम है शशिधर जगदीशन।
2023 में फ्रेजर इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने दुनिया में सबसे फ्री इकोनॉमी के तौर पर हांगकांग को पीछे छोड़ दिया? फ्री इकोनॉमी की बात करें तो सिंगापुर ने यहां पर पीछे छोड़ दिया है बेसिकली हांगकांग को। हाल ही में 100 डेज ग्लोबल सिटी कैंपेन चलाया गया है और इसके तहत सौ दिनों के अंदर शहरों को वर्ल्ड क्लास सिटीज में कन्वर्ट किया जाएगा, जो कि आप जानते हैं कि पॉसिबल नहीं है, लेकिन इसे उत्तर प्रदेश सरकार ने चलाया था। वर्ष 2023 का इंटरनेशनल योगा डे जो मनाया गया 21 जून को हर साल होता है, इसकी थीम क्या रखी गई थी याद रखना, योगा फॉर वासुदेव कुटुंबकम, ये इसकी थीम रखी गई थी। किस शहर में भिखारी मुक्त शहर की एक नई पहल शुरू की गई है? बेगर फ्री सिटी की बात की गई है सर, तो पहला भिखारी मुक्त शहर जो होगा वो नागपुर होगा। किस राज्य ने वन अधिकार अधिनियम से संबंधित अधिकारों के लिए, यहां के आदिवासी क्षेत्रों के अधिकारों के लिए मो जंगल जामी, यानी जंगल हमारा है, इस जंगल में हमारे अधिकार हैं, इसके लिए एक योजना चलाई गई है उड़ीसा सरकार के द्वारा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मानसिक संकट से जूझ रहे लोगों के लिए पहला चैटबॉट लॉन्च किया है मानस के नाम से, बताइए भाई। तो इस चैटबॉट को लॉन्च किया गया जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जो है मनोज सिन्हा के द्वारा। किस शहर में कचरे से कोयला बनाने वाला जो देश का पहला प्लांट है उसको लगाया गया है? कचरे से कोयला बनाने वाला जो पहला प्लांट होगा यह वाराणसी में होगा। किस शहर में नेहरू मेमोरियल का नाम बदलकर प्रधानमंत्री स्मारक कर दिया गया है? तो नेहरू मेमोरियल की जगह प्रधानमंत्री स्मारक, जिसमें लगभग लगभग सारे प्रधानमंत्रियों की जीवनी होगी, ये दिल्ली में बनाया गया। किस राज्य सरकार ने सरकारी योजनाओं और सेवाओं में को नागरिकों के दरवाजे तक पहुंचाने के लिए शासन अपल्यदारी नाम की एक योजना शुरू की है और इसके तहत सभी नागरिक सेवाएं लोगों तक पहुंचेंगी उनके घरों तक महाराष्ट्र में। हाल ही में दो बैंक, सिलिकॉन वैली बैंक और सिग्नेचर बैंक जो है ये दिवालिया हो चुके हैं और ये दोनों बैंक किस देश के थे याद रखना, ये अमेरिका के दो बैंक थे और इनके बाद आर्थिक संकट बढ़ गया था। एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक कौन थे जो इस बार एशियन गेम हांगझू चाइना में हुए थे? तो हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहन ये भारतीय ध्वजवाहक थे ओपनिंग में, और इसके बाद क्लोजिंग के अंदर पी आर श्रीजेश जो इंडियन हॉकी टीम से संबंध रखते हैं वो इसके आखिर में ध्वजवाहक बने थे। तीन साल के लिए आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर के तौर पर नियुक्त किए गए स्वामीनाथन जानकी रमन, जो कि चौथे हैं। इसके अलावा यहां पर एक और नाम आता है सर, उनको कार्यकाल को बढ़ा दिया गया माइकल पात्रा को।
हाल ही में एक स्पोर्ट्स कंपनी है आसिस, उसका ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? आसिस कंपनी के जो ब्रांड एम्बेसडर है सर, उसमें श्रद्धा कपूर को चुना गया है। ये जापान की एक ब्रांड है। हाल ही में किस प्रसिद्ध अभिनेत्री को Dada Saheb Phalke life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा? तो इस बार वहीदा रहमान को, इससे पिछली बार आशा पारेख जी को चुना गया था। आगामी महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो 2023 में हो चुकी है, उसका ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया था? तो विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर में एम सी मैरीकॉम और फरहान अख्तर चुने गए थे। किस भारतीय फिल्म को ऑस्कर 2024 की आधिकारिक प्रविष्टि के तौर पर चुना गया और ये मूवी किस भाषा से रिलेट करती है याद रखना। और ये मूवी जो केरला की बाढ़ पर बेस्ड है, केरला फ्लड 2018 में आया था उस पर बेस्ड है, मलयालम मूवी है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत की रैंक कितनी है? विश्व के सबसे ताकतवर एयर पासपोर्ट की बात करें तो भारत इस पोजीशन में अब 80वें पायदान पर आ चुका है। आई थिंक इस ये रिपोर्ट जो है थोड़ी सी गलत हो गई है, यानी ये क्वेश्चन थोड़ा सा पुराना हो सकता है, इसके अंदर एक बार देखेंगे भाई। मुझे याद है बिल्कुल कि रिसेंट जो रिपोर्ट आ चुकी है सर उसमें इंडिया की रैंक बदल चुकी है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में अब, अब जो है लेटेस्ट जो है सर इंडिया की रैंक वो 80 हो चुकी है। मैं यहाँ पे चेंज कर कर 80 कर देता हूं भाई, ठीक है, मैं इसे 80 कर देता हूं। अब इसकी रैंक 80 हो चुकी है, पहले 85 थी। फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? फिनलैंड देश के नए प्रधानमंत्री पैट्री ऑर्पो के नाम से जो है वो चुने गए हैं, उनको याद रखेंगे फिनलैंड के देश के नए पीएम जो होंगे। देखो इस तरह के जो सवाल है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कहा ना जो छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है उनको याद रखिएगा। पेटेरी ऑर्पो बताया मैंने। किस देश ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 300 से अधिक रन बनाने वाली पहली टीम बनी है? 300 से ज्यादा रन, 314 रन बनाने वाली पहली टीम जो बनी है वो नेपाल की टीम है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अंदर। हाल ही में किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास अल मोहद अल हिंदी आयोजित किया गया है? तो ये एक नौसैनिक अभ्यास अल मोहद अल हिंदी है जो कि भारत और सऊदी अरेबिया के बीच में होता है। किसके व्यंग्य उपन्यासकार पागल खाना के लिए उसे व्यास सम्मान से चुना गया है? बत्तीसवां व्यास सम्मान जो दिया गया है व्यंग्य पुरस्कार के लिए पागल खाना ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया। कौन सा शहर वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फोरम में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर बना है? तो वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फोरम में जो शामिल हो रहे हैं सर, उनमें अगर हम भारत की बात करेंगे तो वो पहला शहर बेंगलुरु होगा। प्रधानमंत्री ने किस स्थान पर टेंट सिटी का उद्घाटन करा है? तो टेंट सिटी बनाई गई है जो भारत में, वो किस स्थान पर होगी सर? वो वाराणसी में होगी। किस देश में आर बॉनी गैब्रियल को इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2022 बनी है? वैसे इस बार की मिस वर्ल्ड 2023 आ चुकी है, लेकिन अभी वो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। तो आर बॉनी गैब्रियल जो है इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स बनी है 2023 की, जो कि अमेरिका से रिलेट करती है।
कौन सा शहर 2023-24 में एससीओ की सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बन चुका है, याद रखना है। तो कल्चरल और टूरिस्ट कैपिटल बना है 2023 के लिए एससीओ की। इससे पहले वाराणसी था और अब अल्माटी होगा कजाकिस्तान का। किस शहर ने 115 शहरी स्थानीय निकायों में 2000 बड़े जल निकायों को पुनर्जीवित करने के लिए अमा पखारी योजना शुरू की है, यहां पर याद रखना। तो उड़ीसा सरकार अपने जो जल निकाय हैं उनको दोबारा से उन क्षेत्रों को बेहतर बना रही है, स्पेशली जो तालाब और एरियाज होते हैं उनके लिए। किस राज्य के कोल्लम जिला भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया है? तो कोल्लम भारत का पहला संविधान साक्षर जिला जो केरला में होगा। हाल ही में भारत में पहली बार किस देश में मस्तिष्क खाने वाला एक ऐसा अमीबा है जो कि लोगों का दिमाग मस्तिष्क खा जाता है, ये केरला में मिला है। ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स 2023 जो आई है, लोगों के रहने योग्य शहरों की बात करें इस मामले में वियना शीर्ष पर आता है। कौन सा देश विदेशों से आयातित जो CO2 है उसको समाप्त करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो विदेशों से आयातित CO2 को समाप्त करने वाला पहला देश डेनमार्क होगा। सीरिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सीरिया देश में भारत के नए राजदूत बने हैं इरशाद अहमद। हाल ही में किस राज्य के निजी समाचार चैनल ने लीजा नामक एक एआई समाचार एंकर लॉन्च की है? उड़ीसा के अंदर लीजा नामक एक एआई एंकर बनी है। किस देश के हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया गया है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिडनी में एक पार्क है, उसका नाम बदलकर अब लिटिल इंडिया किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस स्थान पर चंद्रयान तीन का लैंडर उतरा था, आप जानते हैं ये 23 अगस्त को उतरा था और इसी दिन को नेशनल स्पेस डे कहते हैं, और चंद्रयान तीन साउथ पोल पर गया था हमारा, याद रखिएगा, इसको शिव शक्ति का नाम दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राजस्थान में यूरिया की एक नई किस्म लॉन्च की है जिसमें सल्फर की मात्रा ज्यादा है, और ये कहां लॉन्च किया गया है? राजस्थान में यूरिया गोल्ड के नाम से। 2014 में अड़तीसवें राष्ट्रीय, 2024 में होगा, हाँ वहां ठीक है इंग्लिश में, 2024 में अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहां किया जाएगा? तो 2024 में होने वाले अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल जो है वो उत्तराखंड में कराए जाएंगे। पर्यावरण राज्य मंत्री के अनुसार भारत में बाघों की अनुमानित आबादी कितनी है? भारत में लगभग टाइगर्स की संख्या कितनी है, बाघ की संख्या, तो लगभग 3925, जिसमें सर्वाधिक जो है मध्य प्रदेश में है। वैश्विक लिंग सूचकांक के अनुसार यानी कि जेंडर इंडेक्स के अनुसार भारत विश्व में 127 नंबर पर और आइसलैंड जो है वो नंबर वन पर आता है, 127 इंडिया का। एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य के विधायक की संपत्ति जो है वो सबसे अधिक है औसतन, तो कर्नाटक के विधायकों की संपत्ति सबसे ज्यादा है। हाल ही में किसने एक नई पुस्तक लिखी है, हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड? ये एक नई किताब है जिसको नीरजा चौधरी जी के द्वारा लिखा गया है, हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइडेड।
भारतीय बौद्ध संस्कृति एवं विरासत केंद्र बनाया जा रहा है। ये Indian Buddhist cultural heritage centre होगा जो कि नेपाल के लुम्बिनी में होगा। भारत के अमेरिकी राजदूत के रूप में कौन चुना गया है? भारत में जो अमेरिका के नए राजदूत होंगे सर, उनका नाम होगा इरिक गैरसटी। जीएसटी काउंसिल ने ऑनलाइन गेमिंग पर कितना परसेंट जीएसटी तय किया है, याद रखना ऑनलाइन गेम्स पर 18 परसेंट जीएसटी लगेगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने 19 नए जिले और 3 नए मंडल बनाने का प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो 3 नए मंडल बनेंगे, 19 नए जिले बनेंगे राजस्थान में। विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर जो होगा ईस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, पूर्वी चंपारण जिले में बनाया जाएगा, जो कि बिहार के अंदर होगा। नरेंद्र मोदी जी को the grand cross of the order of honour से सम्मानित किया गया है, जो कि ग्रीस का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है और ये मोदी जी को दिया गया है। निम्नलिखित में से किस मिस दीवा यूनिवर्स 2023 का ताज पहनाया गया? मिस दीवा यूनिवर्स 2023 बनी है श्वेता शारदा, जो कि चंडीगढ़ से आती है। किस भारतीय अमेरिकी युवा ने प्रतिष्ठित विज्ञान प्रतिभा खोज पुरस्कार प्राप्त किया है यहां पर? तो ये prestigious science talent search award है जो कि दिया गया है नताशा पेरियनगम को, या नाम पूरा नाम याद रखेंगे, नताशा के नाम से होने वाली है। चंद्रयान तीन मिशन जो बनाया गया था उसके निदेशक कौन थे, उसके डायरेक्टर कौन थे? देखो एक तो चंद्रयान के मिशन डायरेक्टर है और एक है चंद्रयान थ्री के प्रोजेक्ट डायरेक्टर, दोनों अलग अलग नाम है, इसलिए कंफ्यूज मत होना। मोहन या मोहना भी लिखे, ए भी लगाते हैं कई जगह, मोहन कुमार ही होगा। नोमेडिक एलिफेंट नाम का एक सैन्य अभ्यास है जो दो देशों के बीच में किया गया है, इस बार वो किन देशों में होगा? तो याद रखेंगे ये सैन्य अभ्यास जो होगा नोमेडिक एलिफेंट के नाम से इंडिया और मंगोलिया में होगा। जस्ट चलिए भाई, तो आगे देखते हैं भाई, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023 है जो, उसमें भारत को 40वां स्थान दिया गया है।
ऑस्ट्रेलिया के सेंट्रल बैंक जो है, ऑस्ट्रेलिया का जो रिजर्व बैंक है, उसकी पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है, याद रखना, तो मिशेल बुलॉक जो होंगी यहां पर वो उसकी अध्यक्ष बनी है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने पुरानी पेंशन योजना को फिर से बहाल कर दिया, फिर से शुरू कर दिया है? तो पुरानी पेंशन योजना को हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बनने पर शुरू कर दिया। 2027 तक फीफा के अध्यक्ष के रूप में किसे दोबारा से चुन लिया गया है? तो 2027 तक फीफा के अध्यक्ष रहेंगे ज्ञानी इन्फेंटिनो। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री ओमान चांडी का निधन हो गया है? तो पूर्व मुख्यमंत्री ओमान चांडी केरला से आते थे, इनका निधन हो गया। हाल ही में किस देश ने 2026 के राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी से अपना नाम वापस ले लिया है? तो 2026 के जो राष्ट्रमंडल खेल हैं सर, वो ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होने थे, लेकिन अब किसी नई जगह पर होंगे। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या होगा? तो हेनले के द्वारा आयोजित जो पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें मैंने क्वेश्चन बताया, अभी 80वां नंबर भारत का हो चुका है, तो इस क्वेश्चन को हम डिलीट करते हैं। भारतीय तटरक्षक बल के जो महानिदेशक बने हैं, नए चीफ डायरेक्टर जनरल बने हैं, वो कौन होंगे? तो भारत के जो नए महानिदेशक होंगे इंडियन कोस्ट गार्ड के राकेश पाल होंगे। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन जो कि स्विट्जरलैंड के बर्न में मुख्यालय है इसका, इसका जो नया ऑफिस, जो एक शहर ऑफिस खोला जाएगा भारत में, वो दिल्ली में होगा। स्काईट्रैक्स द्वारा जारी दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों की सूची में कौन सा हवाई अड्डा टॉप पर होगा? तो चांगी एयरपोर्ट जो सिंगापुर में है, याद रखिएगा, यह विश्व का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट होगा। इसरो का शुक्रयान वन मिशन जो है वो किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? हमारे वीनस पर, शुक्र ग्रह पर जाएगा ये, और ये 2031 में लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा। पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल जो है उसमें कितने नए नर्सिंग कॉलेजों की स्थापना की जाएगी? तो एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज बनाने की बात सरकार ने की है इस बार बजट में। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या रखी गई है? तो आतंकवाद से संबंधित रिपोर्ट में भारत को तेरहवां स्थान दिया गया है। Railway सुरक्षा बल यानी आरपीएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो Railway सुरक्षा बल के नए महानिदेशक जो होंगे वो राकेश पाल, सॉरी राकेश पाल उसके हैं, मनोज यादव जो है वो आरपीएफ के चुने गए। गणतंत्र दिवस 2023 के लिए किस देश के राष्ट्रपति अब्दुल फताह अल सीसी जो है वो मुख्यमंत्री बने थे हमारे, वो इजिप्ट के थे, याद रखना। केंद्र सरकार द्वारा आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय जो है उसके नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? जो अमरावती में बना है नया मुख्य न्यायाधीश, उसके डॉक्टर धीरज सिंह, जस्टिस धीरज सिंह ठाकुर होंगे। प्रगति मैदान में उस नए परिसर को क्या नाम दिया है जिसमें अभी इस बार जी ट्वेंटी का सम्मेलन किया गया था, उसको नाम दिया गया भारत मंडपम, याद रखिएगा, जो कि दिल्ली में स्थित है। भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर का खिताब किसने जीत, जीता है? इस बार जो एटी थर्ड ग्रैंड मास्टर बने हैं हमारे, वो कौन होने वाले हैं? याद रखना, आदित्य समंत होने वाले हैं, जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं।
किस शहर को अपने धूम्रपान कानूनों के लिए हेल्दी सिटी पुरस्कार मिला है? तो हेल्दी सिटी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है जो वो किसे किया गया है याद रखना, तो इस बार बेंगलुरु को हेल्दी सिटी पुरस्कार दिया गया। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंक क्या है? विश्व खुशहाली सूचकांक में याद रखिएगा जो भारत है हमारा वो 126वें नंबर पर आता है, 126 पर आता है। किस भारतीय मूल के व्यक्ति को स्टारबक के सीईओ के रूप में पदभार दिया गया है? स्टारबक के नए सीईओ के रूप में चुने गए वो कौन होंगे? तो याद रखेंगे नी सॉरी लक्ष्मण नरसिम्हन स्टारबक के होंगे। विश्व जनसंख्या सर्वेक्षण के अनुसार दुनिया में सबसे पुराने देश के रूप में किसको सूचीबद्ध किया गया? दुनिया का सबसे पुराना देश किसे माना गया है? तो यहां पर जो ईरान है उसको सबसे पुराना देश माना गया। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो स्कूल ऑफ एमिनेंस स्कूलों को बेहतर बनाने के लिए पंजाब में भगवंत मान सरकार ने शुरू किया है। भारतीय और मिस्र की सेनाओं के द्वारा जो साइक्लोन वन है उसका आयोजन कहां किया जा रहा है? जोधपुर में किया जा रहा है, जो कि राजस्थान में है, भारत और इजिप्ट की सेनाओं के बीच में। अंबेडकर जी को समर्पित स्टेच्यू ऑफ नॉलेज जो बनाई गई है वो किस राज्य में होगी? एक स्टेच्यू ऑफ नॉलेज के नाम से बनाई गई जो कि महाराष्ट्र के लातूर में होगी। अगला है आरबीआई का डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा परीक्षण संस्थान किस शहर में स्थापित होगा? आरबीआई का जो साइबर सिक्योरिटी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है यह उड़ीसा के भुवनेश्वर में होगा। अनुभवी लेखक और गीतकार जावेद अख्तर पर एक पुस्तक है जादूनामा, इस किताब को किसके द्वारा लिखा गया है? यह किताब अरविंद मंडलोई के द्वारा लिखी गई। मनरेगा के अंदर जो सौ दिन का रोजगार दिया जाता है एक योजना है, उसके तहत राज्य ने कल्याण बोर्ड का गठन किया है यहां पर। तो किस राज्य ने कल्याण बोर्ड का गठन किया है? तो याद रखेंगे केरला स्टेट होगा। कौन सा देश the voice of global south शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाला है? तो याद रखेंगे the voice of global south की मेजबानी भारत ने की है। कौन सा राज्य राइट टू साइट के उद्देश्य से दृष्टिहीनता नियंत्रण के लिए कानून लागू कर रहा है और ऐसा करने वाला राजस्थान पहला स्टेट होगा। ऑक्सफैम इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार भारत के एक परसेंट अमीरों के पास कुल कितनी संपत्ति है लगभग? ये रिपोर्ट कहती है कि भारत के एक परसेंट लोगों के पास लगभग चालीस प्रतिशत संपत्ति है। हाल ही में ग्लोबल सिटी अभियान बनाया गया सौ दिवसीय, और ये क्वेश्चन ऑलरेडी इसमें आ चुका था इसलिए हटा दिया। केंद्र सरकार द्वारा गैर कानूनी गतिविधियों के कारण यूएपीए कानून के तहत आतंकवादी संगठन घोषित किया गया। द रेजिस्टेंस फ्रंट नाम से, टीआरएफ के नाम से एक संगठन है।
भारत ने संयुक्त राष्ट्र मिशन में महिला शांति सैनिकों की एक पलटन तैनात की है और जो महिला शांति सैनिकों की एक पलटन भेजी गई है, याद रखना, वो सूडान गई है और वहां से भारतीय लोगों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी भी चलाया गया है। किस राज्य में स्थित जोशी मठ को भूस्खलन घोषित किया गया है क्षेत्र? तो उत्तराखंड में स्थित है जोशी मठ, जहां पर आपदा आई थी। किस राज्य ने अपने जग मिशन के लिए वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जीता है? इस बार का वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जो इस जग मिशन के लिए मिला है उड़ीसा को है। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस राज्य में national centre for genome editing and training का उद्घाटन किया है? तो ये एक नया सेंटर बनाया गया है जो कि पंजाब के मोहाली के अंदर होगा, मोहाली पंजाब में होगा। सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बन गई है? सियाचिन का जो हिस्सा है उसमें महिला अधिकारी के तौर पर शिवा चौहान को चुना गया है। हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने मेंढक की 20 नई प्रजातियों की खोज की है? 20 नई प्रजातियां जो है वो यहां खोजी गई हैं, 20 नई प्रजातियां, और ये मेडागास्कर के अंदर हुआ है। Discover two twenty new species of frogs. किस राज्य की निजात अभियान के लिए उसकी पुलिस को international association of chief of police पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये निजात अभियान जो चलाया गया था ये छत्तीसगढ़ का था और इसके लिए सम्मानित किया गया। किस देश के वैज्ञानिकों ने एक नई जल शोधन प्रणाली विकसित की है कि 10 सेकंड में ही पानी के अंदर माइक्रोप्लास्टिक्स को हटा दिया जाएगा? ये साउथ कोरिया के वैज्ञानिकों ने बनाई है। किस राज्य ने दिदिर सुरक्षा कवच और दिदिर दूत नामक एक जन कल्याणकारी पहल की शुरुआत की है? याद रखेंगे, ये जो जन कल्याणकारी पहल है दिदिर के नाम से, ये बिहार बंगाल में होगी। विज्ञान और अनुसंधान के क्षेत्र में अटल सम्मान अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस बार का जो अटल सम्मान अवार्ड है वो प्रभु चंद्र मिश्रा को दिया गया, 2022 का सम्मान है ये। प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां किया गया था? 2023 में होने वाला प्रवासी भारतीय सम्मेलन इंदौर में हुआ, मध्य प्रदेश में। हाल ही में नारी शक्ति वंदन अधिनियम कौन सा संविधान संशोधन बना है? तो 106वां संविधान संशोधन को राष्ट्रपति जी द्वारा 29 सितंबर को मंजूरी दे दी गई। हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 जो है इसका आयोजन कहां पर हुआ था? तो इस बार का जी सेवन जो शिखर सम्मेलन है वो जापान में हुआ और अगली बार इटली में होगा। हाल ही में चैट जीपीटी गीगा आ, गीगा है यहां पर, चैट जीपीटी जो होता है, चैट जीपीटी गीगा चैट कहते हैं, और गीगा चैट नाम का चैट जीपीटी जो होगा वो रशिया का होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 28 मई 2023 को नए संसद भवन का उद्घाटन किया, जो किसकी जयंती थी 28 मई को? वीर सावरकर जी की जयंती 28 मई को थी, याद रखना। और इस नए संसद भवन जो बनाया तीन आठ सौ लोकसभा सीटें हैं इसमें अब, और तीन सौ चौरासी जो है वो राज्यसभा सीटें हैं इसमें। और ये जो नया होगा सर, इसको बिमल पटेल जो है वो इसके नए आर्किटेक्चर है, उन्होंने बनाया है, दिल्ली के अंदर स्थित है ये, और इसको सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का हिस्सा ही माना जाएगा, याद रखना, जिसको 28 मई 2023 को लॉन्च किया गया। गुजरात उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो गुजरात में नियुक्त होने वाली देश की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश जो है वो सुनीता अग्रवाल है यहां पर। हाल ही में विंबलडन चैंपियनशिप 2023 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? इस बार जो विंबलडन हुआ था, क्योंकि चार ग्रैंड स्लैम होते हैं टेनिस में, कार्लोस अल्कराज ने जीता था। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? क्योंकि भारत को फाइनल में हराकर ऑस्ट्रेलिया ने इस खिताब को जीत लिया था। हाल ही में भारत के सुप्रीम कोर्ट ने मोबाइल आधारित ई पास बनाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? कि सुप्रीम कोर्ट में आप एंटर तभी करेंगे जब आपके पास ये ई पास यानी सुस्वागतम होगा, इस पोर्टल पर जाकर। हाल ही में देश का पहला अंडर वाटर बारूदी सुरंगों का पता लगाने के लिए पानी के अंदर कौन सा व्हीकल लॉन्च किया गया है? इसका नाम है निराक्षी। निराक्षी नाम का ये वेसल होगा, ये पता लगाएगा। भारत का पहला वैदिक थीम पार्क वैद वन का उद्घाटन कहां हुआ है? तो पहला वैदिक थीम पार्क है वैद वन, जो कि नोएडा में यानी उत्तर प्रदेश में किया गया है। हाल ही में किस प्रसिद्ध राजनीतिक कार्टूनिस्ट का अड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो एक कार्टूनिस्ट रहे हैं, पॉलिटिकल कार्टूनिस्ट अजीत निनान, इनका निधन हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एथिलीन क्रेकर परियोजना की आधारशिला कहां पर रखी है? तो एथिलीन क्रेकर जो फाउंडेशन है उसकी वो मध्य प्रदेश में रखी गई है। हाल ही में लीबिया का जो डरना शहर है वो किस तूफान के कारण पानी में डूब गया है? तो लीबिया का डरना सिटी जो है वो पानी यहां पर आया था स्टॉर्म डैनियल के नाम से, इस कारण डूब गया। मिस यूनिवर्स पाकिस्तान 2023 जो बनी है वो कौन होंगी? तो पाकिस्तान से मिस यूनिवर्स बनी है एरिका रॉबिन के नाम से। हाल ही में पाकिस्तान के उनतीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? तो पाकिस्तान के उनतीसवें नए चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा होंगे। डिजिटल गुणवत्ता जीवन सूचकांक सर्वेक्षण 2023 में भारत कौन से स्थान पर है, याद रखिएगा, तो भारत को कौन सा पायदान दिया गया इसके अंदर, digital quality of life index के अंदर। चलिए भाई याद रखेंगे तो हमारे देश को बावनवें स्थान पर रखा है। 2023 का बोरलॉग फील्ड पुरस्कार जो कि नॉर्मन बोरलॉग के नाम पर दिया जाता है, ये उड़ीसा की स्वाति नायक को दिया गया है। 2022 के सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है किसे? सूर्यवंशम के लिए, तो ये शिव शंकरी है तमिल भाषा की, इनको चुना गया। पेंशन फंड नियामक एवं विकास प्राधिकरण पीएफआरडीए के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पीएफआरडीए है जो हमारा pension fund regulatory and development authority, Deepak Mohanty इसके अध्यक्ष होंगे।
उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है? जो सिक्सटी नाइन्थ नेशनल फिल्म अवार्ड है हमारा, उसके लिए अल्लू अर्जुन को चुना गया, और जबकि आलिया भट्ट और कृति सेनन जो है उन दोनों को बेस्ट एक्ट्रेस के रूप में चुना गया। मऊगंज किस राज्य का तिरपनवां जिला घोषित किया गया है? तो मध्य प्रदेश का तिरपनवां जिला जो है वो मऊगंज है। कॉनरेड संगमा जो होंगे वो किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं? कॉनरेड संगमा को मेघालय राज्य में नए मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई थी। हाल ही में किस राज्य के गरहा कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया गया? तो आरबीआई ने जिन बैंकों के लाइसेंस रद्द किए उनमें से एक है गरहा कोऑपरेटिव बैंक, और ये गुना में आता है मध्य प्रदेश के अंदर, इसका लाइसेंस रद्द किया गया। हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने शिंकू ला टनल को जो ऑल वेदर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करती है, जो कि हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को आपस में जोड़ती है, इसके लिए यहां पर अप्रूवल दिया है कंस्ट्रक्शन करने के लिए। तो एक्चुअल में ये तो दोनों राज्यों की बात हो गई सर, हिमाचल और लद्दाख दोनों की बात हो रही है, क्योंकि ये टनल हिमाचल से लेकर लद्दाख तक को जोड़ने का काम करती है। तो हिमाचल प्रदेश में इसको मंजूरी दे दी गई है। Forks in the road my days at RBI and beyond, ये किताब है जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर यानी कि सी रंगाराजन के द्वारा लिखी गई है। हाल ही में पेले नाम से प्रसिद्ध जो देश के खिलाड़ी हैं, फुटबॉलर हैं, उनका निधन हो गया है, वो किस देश से आते हैं? तो पेले नाम से प्रसिद्ध है ये, और ये ब्राजील देश के खिलाड़ी थे। नए संसद भवन के वास्तुकार कौन है? नई संसद भवन जो कि 28 मई 2023 को लॉन्च उद्घाटन किया गया, उसके विमल पटेल होंगे। आप राम सुतार का नाम जानते हैं जो कि सबसे ऊंची मूर्ति स्टेच्यू ऑफ यूनिटी के हैं सर। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में जो पर्यटन टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक है वो कहां पर हुई थी? टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की जो बैठक है वो श्रीनगर जम्मू कश्मीर में हुई थी। उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2022 मिला था जो वो गीतांजलि श्री को दिया गया था टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए। निम्नलिखित में कौन 2023 में एक नया महारत्न पीएसयू बन गया है? याद रखिएगा, तो भारत में जो नए महारत्न और नवरत्न बने उन दोनों की बात अगर मैं कर लें तो सर ऑयल इंडिया लिमिटेड के नाम से जो होगा देश में तेरहवीं महारत्न कंपनी है ये, और इसके अलावा 16 जो है वो नवरत्न हो चुकी है। राइट्स, ओएनजीसी विदेश, एयरकॉन और राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड मिलाकर कुल मिलाकर 16 नवरत्न है। APJ Abdul Kalam satellite vehicle mission launch किया गया था, ये किस डेट को किया गया था और कहां पर किया गया था? तो इसको एपीजे अब्दुल कलाम व्हीकल सैटेलाइट को हैदराबाद में लॉन्च किया गया था, हैदराबाद में 19 फरवरी 2023 को किया गया था।
ठीक, भारत में किस एजेंसी ने उत्साह पोर्टल को लॉन्च किया है? तो भारत में उत्साह पोर्टल को जो लॉन्च किया गया है सर, यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा किया गया। इन्हीं के द्वारा सीयू एक पोर्टल है, चयन पोर्टल के नाम से है, जो कि फैकल्टी के लिए होगा। हाल ही में पहला शुद्ध हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहां लगाया गया? तो पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है वो असम के जोरहट में लगाया गया, जोरहट असम में होगा। यूएनओ द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया गया है? International year of millets declare किया गया था तो 2023 को इंडिया के कहने पर। किसने 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार जीता था? 2022 का पूछ रहा हूं, 2023 का तो आप सभी को याद है लगभग लगभग। ये तीन जो नाम दिए गए सर नोबेल शांति पुरस्कार 2022 के लिए बात हो रही है यहां पर, उसको याद रखेंगे भाई। तो एलिस बेलेस्की जो है यहां पर उन्होंने जीता था सर। और ये इसके अलावा और भी दो सं, एक संगठन था, एक आपके पास संस्था भी आती है वो भी थी इसके अंदर, तो एलिस बेस्की। लेकिन अब की बार जो है वो कौन है सर? वो है ईरान से आने वाली एक नरगिस मोहम्मदी के नाम से। कौन सा देश ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बन गया है? ब्रिक्स जो कि पांच देशों का एक संगठन था उसका नए सदस्य बना है इजिप्ट देश। इस वर्ष कितने पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए? कुल मिलाकर इस बार जो पद्म पुरस्कार दिए गए उसमें पद्म श्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण तीनों मिलाकर 106 अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मानहानि के मामले में सजा के लिए किस राजनेता की लोकसभा सदस्यता छह साल के लिए रद्द कर दी गई है? तो मानहानि मामले में छह साल के लिए सदस्यता रद्द की गई थी राहुल गांधी की, जो वायनाड सीट से आते हैं केरला के अंदर। न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए प्रमुख के रूप में डिल्मा रोसेफ चुनी गई, जो कि आप जानते हैं ब्राजील की राष्ट्रपति रह चुकी है। वर्ष 2023 के लिए असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया था किसे? अगर ये सवाल मैं 2022 का कर दूं तो रतन टाटा हो जाएगा, लेकिन ये ऑलरेडी हो चुका। हाल ही में किस राज्य की आलिया मीर को वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया? आलिया मीर को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 2023 दिया गया, याद रखना, ये जम्मू कश्मीर से आती है। नवीनतम गणना के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा हाथियों की संख्या किस राज्य में आती है? तो नवीनतम गणना के अनुसार सबसे ज्यादा हाथियों की संख्या जो है वो कर्नाटक में है। हाल ही में ओबीसी उपवर्गीकरण करने के लिए अपनी अंतरिम रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है, और ये किसके द्वारा जारी की गई? इसमें कहा गया है बेसिकली कि यहां पर एक जी रोहिणी जो कि दिल्ली हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस थी कि ओबीसी के अंदर भी सब कैटेगराइज होना चाहिए। हाल ही में किस देश ने अपना चंद्र मिशन लूना, लूभा नहीं भाई, लूना 25, लूना, अरे क्या कर दिया भाई, लूना 25 जो है वो लॉन्च किया है। तो ये कहां का चंद्र मिशन है? ये रशिया का, रूस का चंद्र मिशन होगा, याद रखें।
हाल ही में किसने भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान में मृदा मिट्टी परीक्षण के लिए एक पोर्टेबल डिवाइस बनाया भूविजन के नाम से? तो भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान हैदराबाद है जो वहां पर लॉन्च किया गया। वैसे एक central rice research institute Cuttack में, वो अलग है, याद रखना, दोनों अलग अलग है। गुरु गोरखनाथ बोर्ड का गठन किया गया है किस राज्य सरकार द्वारा? तो राजस्थान सरकार ने गुरु गोरखनाथ बोर्ड बनाया है। विदेशी प्रवासियों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए शुभ यात्रा योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? शुभ यात्रा योजना को शुरू किया गया याद रखना केरला सरकार के द्वारा। हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने देखभाल के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो बच्चों के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया बच्चों की देखभाल के लिए, इसका नाम है मासी पोर्टल। राष्ट्रीय खनिज विकास प्राधिकरण एनएमडीसी ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? नेशनल मिनरल्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के द्वारा यहां पर जो निखत जरीन है इंडियन, उनको लॉन्च किया, बनाया गया। समावेशी और हरित विकास सहित बजट 2023-24 में कितनी प्राथमिकताओं को अपनाया गया था? इस बार के बजट में कितनी प्रायोरिटीज की बात की गई? सेवन प्रायोरिटीज की बात की गई थी। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में पहली जी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय वित्तीय वास्तुकला कार्य समूह जो है उसकी बैठक की गई? तो पहली इंटरनेशनल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर जो है ये चंडीगढ़ में। लेकिन मैं आपको बताऊं जी ट्वेंटी आना ही आना है एग्जाम के अंदर, और जी ट्वेंटी की मेरी वो दस मिनट वाली वीडियो आप सिर्फ सर्च कर लीजिए, अगर आपको प्लेलिस्ट भी नहीं मिल रही तो जी ट्वेंटी Rashid Sir, और वो पूरी डिटेल जरूर करके जाना, क्वेश्चन जरूर आएगा जी ट्वेंटी पर। केंद्रीय बजट 2023 में नई घोषणाएं लॉन्च की गई जिसके तहत सिकल जो एनीमिया है उसको खत्म करने का लक्ष्य रखा गया था। ये एनीमिया की बीमारी को खत्म करने का लक्ष्य दो तक रखा गया। रोका बोटे को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? रोका बोटे नाम के जो व्यक्ति है इनको इक्वेटोरियल गिनी देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया। पहला सैन्य साहित्य महोत्सव को किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो पहला सैन्य साहित्य महोत्सव जो होगा ये पंजाब के अंदर, पटियाला और अमृतसर को लेकर कंफ्यूजन है, लेकिन ये पंजाब में हुआ। विश्व कैंसर दिवस 2023 जो मनाया गया उसकी थीम क्या थी? तो वर्ल्ड कैंसर डे 2023 जो था उसकी थीम थी क्लोज द केयर गैप, और इसे 4 फरवरी को मनाया गया। कौन सा देश फुटबॉल के 2027 के एशियाई कप की मेजबानी करेगा? तो 2027 में होने वाला जो एशियन फुटबॉल कप है वो सऊदी अरेबिया में होगा। सुप्रीम कोर्ट की तिहत्तरवीं वर्षगांठ पर संबोधित करने के लिए किस देश के मुख्य न्यायाधीश को आमंत्रित किया गया था? तो इस बार सुप्रीम कोर्ट ने सिंगापुर के चीफ जस्टिस को आमंत्रित किया। डोप टेस्ट में फेल होने के कारण किस भारतीय जिम्नास्ट पर 21 महीने का प्रतिबंध लगा दिया गया? वो है दीपा कर्माकर।
नमो नमो माथा, एक सदी की ओर एक कदम, ये एक आजादी के अमृत महोत्सव पर जो पिछहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका के अंदर, वहां पर रखा गया है नमो नमो माथा के नाम से। फॉर्च्यून पत्रिका के अनुसार सबसे ज्यादा प्रशंसित कंपनियों के अंदर, सबसे ज्यादा एडमायर्ड कंपनियों के अंदर जो शामिल की गई भारतीय कंपनी वो है टीसीएस। किस देश की क्रिकेट संघ ने पूर्व क्रिकेटर मोंटी देसाई को राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया है? तो पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई जो है वो नेपाल के कोच बनाए गए। किस मंत्रालय ने वेट, सेव वेटलैंड कैंपेन चलाया? वेटलैंड कहते हैं झील और जो हमारे तालाब और दलदली क्षेत्र है उसको वेटलैंड कहते हैं, और उसको सेव करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने एक अभियान चलाया है। नासा के मुख्य अंतरिक्ष यात्री के रूप में किसे चयनित किया गया है? नासा के मुख्य अंतरिक्ष यात्री के तौर पर जो चुने गए वो जॉय अकाबा चुने गए। किस देश ने बिजली संकट पर स्टेट ऑफ डिजास्टर घोषित किया है? यहां पर अपने बिजली के संकट के कारण इस देश में यह साउथ अफ्रीका होगा। प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस शहर में अरेबिक एकेडमी का उद्घाटन किया है भारत में? तो भारत के किस शहर में अरेबिक एकेडमी बनाई गई है? यह मुंबई में बनाई गई। किस देश के वैज्ञानिकों ने एक सूंघने वाला रोबोट जो है वो विकसित किया है जो जैविक सेंसर से लैस होगा? वैज्ञानिकों के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है इजराइल के। कौन सी महिला क्रिकेटर आरसीबी द्वारा साढ़े थ्री पॉइंट फोर करोड़ रुपए की बोली के साथ वुमेन प्रीमियर लीग में सबसे महंगी खिलाड़ी बनी थी? तो याद रखना थ्री पॉइंट फोर करोड़ में स्मृति मंधाना को आरसीबी ने लिया था। किस राज्य ने प्रधानमंत्री school of rising India PM Shri को लागू करने का निर्णय लिया है? प्रधानमंत्री स्कूल ऑफ राइजिंग इंडिया जो होगा ये मध्य प्रदेश के द्वारा जो है वो लॉन्च किया जाएगा। पीएम श्री योजना इसे कहा जाता है। मध्य प्रदेश में इसको लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा महाराष्ट्र में, वैसे मध्य प्रदेश में अपना खुद का एक सीएम राइजिंग स्कूल के नाम से बनेंगे और ये महाराष्ट्र में इसको लॉन्च किया जाएगा। तो ये मध्य प्रदेश में भी हो चुका है, महाराष्ट्र में भी होगा, थोड़ा कंफ्यूजन जरूर देखेंगे। हाल ही में किस कंपनी ने सूरज नाम का एक नया ड्रोन विकसित किया है? सूरज नाम से एक नया सौर ड्रोन बनाया है, इसको गरुड़ा एरोस्पेस जो कि चेन्नई की कंपनी है उसने बनाया। किस राज्य के सिरोही जिले में पीएम मोदी जी ने जल जन अभियान जो है उसका उद्घाटन किया है? जल जन अभियान का उद्घाटन किया गया राजस्थान के सिरोही जिले से। भारतीय सेना ने किस देश के साथ संयुक्त अभ्यास तरकश चलाया है? तो इंडिया और अमेरिका की सेनाओं ने मिलकर तरकश अभियान चलाया है। किस अभिनेता को बाल अधिकारों के लिए राष्ट्रीय राजदूत के रूप में नामित किया गया है? तो यहां पर नेशनल एम्बेसडर बनाया बच्चों के अधिकारों के लिए आयुष्मान खुराना।
किस टीम ने 2023 का रणजी ट्रॉफी का खिताब जीत लिया है? 2023 में 2022-23 का ये सेशन था जो कि रणजी ट्रॉफी है और इसे सौराष्ट्र की टीम ने जीत लिया था। कौन सा उच्च न्यायालय क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय बना है? तो ये पहला उच्च न्यायालय जो होगा वो केरला हाईकोर्ट होगा। मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? मैंने कहा आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर सीडी देशमुख। आरबीआई के प्रथम प्रथम भारतीय जरूर लिखना भाई, प्रथम गवर्नर नहीं थे ये, प्रथम भारतीय governor, first Indian RBI governor, first Indian RBI governor CD Deshmukh. किस राज्य में पहला कृषि चैटबॉट अम्मा कृष, अम्मा कृष एआई, ये अम्मा कृष और उसके आगे एआई ऐसे लिखा जाएगा, एआई लॉन्च किया गया है और इसे उड़ीसा में लॉन्च किया है। कौन सा शहर नस्लीय भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर बना है? तो ये सीटल शहर होगा अमेरिका का। और ओपन चैटबॉट लॉन्च किया गया है जिसको लामा के नाम से जानते हैं, गूगल ने इस चैटबॉट को लॉन्च किया है। तो ये है हमारे 200 क्वेश्चन आज के, और मुझे उम्मीद है कि इन सारे क्वेश्चनों को आपने बहुत अच्छे से कवर अप कर लिया होगा। लेकिन इसके बाद वो 10 मिनट वाली सीरीज अगर आप देख लेंगे, चाहे उसमें एशियन गेम 2023 की बात हो, एशियन पैरा गेम्स 2023 की बात हो, चंद्रयान 3 मिशन के बारे में बात हो, सारी किताबें जो लॉन्च की गई 2023 में, सारी जो अवार्ड्स दिए गए 2023 में उनकी बात हो, अपॉइंटमेंट्स की बात हो, डेथ्स की बात हो, जो भी कुछ हुआ है वो सब कुछ मैंने उसमें देने की कोशिश की है। तो होपफुली वो आप जरूर कर लेंगे। और आज की इस क्लास में इतना ही होगा। Thank you everyone, thank you so much.